बायो बैना ये दिल्ली वाले पाप करते हैं और राज्यों को कहते हैं कि तुम धोर जालो दूब मरो दूब मरो दिल्ली वालो दूब मरो महिंगाई को देख के मुझे कहना पड़ता है बायो बैना तुम्हारे पाप से पेटरोल डिजल बढ़ता है हम वैट कम नहीं करेंगे ये मोदी जी ने खुद कहा था वीडियो है मेरे पास मोदी जी ने कहा था कि प्रधान मंत्री जी की उम्र के साथ ये रूपिया कॉम्पिटेशन कर रहा है मोदी जी की दो बर्थ डेट है और दोनों बर्थ डेट की उम्र से आगी कर दिया, शाओ तो सही कि कौन गिर रहा है आज के देश में, जब आज के प्रधान मंतरी जी के आप बहुत मानते हो, बहुत सुनते हो, नरोंद्र भई ने कहे दिया बगवान ने कहेगा, मैं किसी हवाबाजी में विश्वास नहीं करता हूँ ना फैकुबाजी में विश्वास करता हूँ कि सच को परिशान करने या जेल में डालने से ना रावन का शासत सलामत रहा था ना गंश का रहा था ना अंग्रेज का रहा था आपका कहां से रहेगा हाई रे बाजपाई महेंगाई, तुन्हें कैसी आफ़त ढ़ाई, देशवासियों के जीवन को बना दिया दुखदाई पोदी जी कुछ वर्ड क्वाइन करने में बहुत हुश्यार है उन्होंने क्वाइन किया, टॉप, टॉमेटा, ओनियन, एन पोटेटो, टॉप वित मंत्री जी, मैं उसकी बहुत इज़त करता हूँ, बहुत शालीन है और मैं जिस युनिवर्सिटी की बहुत इज़त करता हूँ, जवारलाल महरू युनिवर्सिटी जहांसे बहुत अच्छे चे लोग निकले, उस जेन्यू की वो पासाउट है जब 400 रुपया गैस का सिलिंडर था, तब एक मंत्री विरांगना हो जाती थी और गैस के सिलिंडर पर चड़ बैठती थी, लोग पुछते हैं वो मंत्री जी कहा है आये तो सही, अब तो 1100 हो गया है गैस का सिलिंडर, आये तो सही हो हाई हाई बाजपाई मैंगाई महराणी, थोड़ी सोज, थोड़ी सी देशवासी पे करो महरबानी के हमारे पर चाहे कितनी भी दिक्कत आए, देश की जंता की दिक्कत के चर्चा हम हाउस में करेंगे और इसे हम यान आए मैं ये भी कहना चाहता हूँ कि सच को परिशान करने या जेल में डालने से ना रावन का शासन सलामत रहा था ना गंश का रहा था ना अंग्रेज का रहा था आपका कहां से रहेगा मैं महदें मैं महंगाई पे एक चंद लाइनों के साथ अपनी बात सुरू करना चाहता हूँ मैं महंगाई पे चंद लाइनों के साथ चंद लाइनों के साथ मेरी बात सुरू करना चाहता हूँ महंगाई पे हाई रे बाजपाई महंगाई तुन्हे कैसी आफ़त ढ़ाई हाई रे बाजपाई महंगाई तुन्हें कैसी आफ़त ढ़ाई देशवासियों के जीवन को बना दिया दुखदाई मैं महदेई मैं किसी हवाबाजी में विश्वास नहीं करता हूँ ना फैकुबाजी में विश्वास करता हूँ मैं आपको सोर्स बताऊंगा माननी महदेई Ministry of Consumer Affairs इनका एक डिपार्टमेंट है प्राइज मॉनिटरिंग प्राइज मॉनिटरिंग डिपार्टमेंट जो आपका Ministry of Consumers डिपार्टमेंट का हिस्सा है उसके आकड़े आपको देना चाहता हूँ अभी पूर्व मंत्री रहे एक सदश्य जी बिना सोर्स बताए बात करते थे मैं सोर्स दिखाता हूँ महिंगाई का दर 2021 अप्रील में 4.23% था वही महिंगाई सिर्फ एक साल में अप्रील 22 अल्मोस्ट डबल हो गया 7.79% ये हालत है इस देश की इसी इसी Ministry of Consumer Affairs के Monitoring Division ने अपने आकड़ों में कहा है कि राइस हमारे वक्त में 1st May 2014 26 रुपिया 17 पैसे प्राइस थी वो 14 फॉस्ट मे को और 22 फॉस्ट मे को 35 रुपिया 85 पैसा 37% बढ़ा दिया आपने ये हूँ 20 रुपिया 5 पैसा था आपने 28.01 परसन कर दिया माने 37% बढ़ा दिया आप ये सारी चीजों पे आपने बड़ा लंबा लिस्ट है मैं इसी आदार पे जाके आप देखेंगे तो पता चलेगा मोदी जी कुछ कुछ वर्ड कोईन करने में बहुत हुश्यार है उन्होंने कोईन किया टॉप टॉमेटा ओनियन और पॉटेटो टॉप और ये आम आदमी के लिए आम नागरी के लिए टॉप जरूरी होता है उसकी प्राइजिस टॉप पे चड़ा दिया आपने ये हकीकत है कहते थे 2014 में बहुत हुई महिंगाई की मार अब लोग कहते हैं बसकर मोदी सरकार मैं आपको ये कहता हूँ आपके जरीय मोदे वित मंत्री जी मैं उसकी बहुत इज़त करता हूँ बहुत शालीन है और मैं जिस उनिवर्सिटी की बहुत इज़त करता हूँ जवारलाल नहरू उनिवर्सिटी जहां से बहुत अच्छे चे लोग निकले उस जेनियू की वो पासाउट है वहीं से उन्होंने शिक्षा ली है जिनको कुछ लोग शासक पक्ष के जुड़े हुए कहते है देश द्रहिवों का अड़ा गुंडों का अड़ा मैं उस जेनियू का बहुत समर्थित हूँ मैं वितमंत्री जी से गुजारिश करता हूँ कि आप आप तो सम्वेधनशिल है आप जड़ा गुजरात के उस अखबार को चार दिन पहले के उठा के देख लेना एक एजुकेटेट बंदा सुसाइट करता है और एक सुसाइट नोट में लिखता है कि मैं मर रहा हूँ मैं पढ़ा लिखा मुझे रोजगार नहीं मिला मजदूरी करता हूँ पर महंगाई इतनी है कि मैं मेरे घर परिवार का पोशन नहीं कर सकता हूँ मैं आत्म हत्या कर रहा हूँ मैं दूसरी बात आपसे करता हूँ उस बोटार डिस्ट्रिक के बोटार डिस्ट्रिक के रोजीद विलेज में मोहदे एक कांड होता है महत्मा गांदी जी की भूमी जहां नशा बंदी है शराब बंदी है वहाँ शराब बिक नहीं सकती है वहाँ पे जहरीली शराब आती है 75 लोग जान गवा देते हैं मैं विशे इसी के जुडाय में कहता हूँ और उसी वक्त पे कुछ बच गए उनकी आँखे गई किड्नी गई वो कहता है इंटर्यू में कि मैं मजदूर हूँ मैं शराब नहीं पीता था महंगाई इतनी है महंगाई इतनी है कि मैं डबल शिफ्ट में काम करके डबल मजदूरी करता था इतनी तन्तोड मेहनत करता था कि रात को सोने के लिए मैं थोड़ी सी शराब लाके पीता था और जिसमें जहरीली शराब आई मैं आपके जर्य वित मंतरी जी से गुजारिश करूँगा कि प्रदान मंतरी जी तो अब गए वो वहार ओजित नहीं गए थे उन गरीब के आशू पहुचने नहीं गए वित मंतरी जी आप पदारो मैं आपके साथ चलूँगा हम दोनों जाएं और उसके घर के लोगों के आशु देखके, फिर आप फिकार करना कि महँगाई है कि नहीं और हम दोनों जाए और वो परिवार कहे के महँगाई नहीं है मैं आपसे और इस हाउस से भी माफी मांगूगा कि मैंने जो बाशन दिया था, वो मैं विड्रो करता हूं और मापी मांगता हूँ हकिकत तो ये है कि लोग बहुत परिशान है हमारी बात ओपोजिशन की बात लोग तंत्रम में सरकार को सुनना चाहिए और लोग तंत्रम में ओपोजिशन की बात मानना भी चाहिए पर आज का दौर ऐसा नहीं है इसलिए मैं इसलिए मैं मेरी बात नहीं मैंने जब आज के पृचान मंतरी जी के आप बहुत मानते हो बहुत सुनते हो नरेंधर भiय ने कह दिया पगवान ने कह दिया इसलिए मैं कहता हूँ कि जब वो वहां के गुजरात के मुख्य मंतरी थी मैं विरूदी दल का नेता थू उस वक्त की वीडियो मैंने निकाली है मेरे सोसिल मीडिया पे लगाई है और आप चाहोगे तो सीधी आपको दे दूँगा उसमें मोदी जी ने कहा था महंगाई को देखके मुझे कहना पड़ रहा है डूब मरो डूब मरो दिल्ली वालो डूब मरो महंगाई को देखके मुझे कहना पड़ता है भायो बैना कि ये महंगाई को रोक नहीं सकते वो सरकार किस काम की ये कहने वाले आज नरेंद्र भाई मोदी जी का वीडियो सोसिल मीडिया पे है महंगाई से परेशान लोग महंगाई के परेशान लोग उमीद करके बैठे थे कि पारलामेंट शुरू हो रही है हमें कुछ रिलिफ मिलेगी हमें कुछ राहत मिलेगी राहत नहीं दी आपने जी एस्टी का और मार मार दिया रिलिफ देने की बज़ाए जी एस्टी हजार से नीचे वाले कमरे में कौन रुपता है एक गरीब रुपता है उस होटेल का 1000 के कमरे के उपर भी आपने GST पाच प्रतिशत डाल दिया अरे यहां तक कि आपने समशान को भी नहीं जोड़ा समशान के उपर भी आपने GST डाल दिया इससे ज़्यादा और क्या हो सकता है मौदय मैं यह कहना चाहता हूँ अभी माननी सदश्य प्रकास जावडेकर जी कहते थे कि आप ऑईल बॉंड लाए मैं आपको कहना चाहता हूँ आप आखड़े देखिए पेट्रोलियम अनालिसी सेल के आकड़े देख लीजिए आपने 27 लाख करोर रुपिये वसूल किये और बॉंड में कितने बरे हैं आपने सिर्फ 98,000 करोर और 27 लाख करोर रुपिया आपने टैक्स कलेक्ट किया कि इस नाम से आप बॉंड की दुहाई दे रहे हो मैं महदे जावडेकर साहब माननी सदश्य स्री कह रहे थे कि इंटरनेशनल मार्केट में याद दिलाना चाहता हूँ कि इंटरनेशनल मार्केट रसोई गेस लपिजी जिसे ट्राइ करता है साओधी अराम को हमारे वक्त में 2013-14 में इस साओधी अराम को के मुताबित 885.2 US डॉलर पर मेट्रिक टन LPG का प्राइस था और उस वक्त हम देते थे बोटल 400 से 415 में आपके वक्त में मार्च 2022 में 769 US डॉलर पर मेट्रिक टन LPG मने सस्ता हो गया और आपने 400 से 1100 रुपिया गैस का सिलिंडर कर दिया महदे मैं पूछना चाहता हूँ जब 400 रुपिया गैस का सिलिंडर था तब एक मंत्री विरांगना हो जाती थी और गैस के सिलिंडर पर चड़ बैठती थी लोग पुछते हैं वो मंत्री जी कहा है आये तो सही अब तो 1100 हो गया आगया इसका सिलिंडर आये तो सही हो मैं महदे ये कहना चाहता हूँ कि हमारी सरकार जब थी उसके आखरी तिन साल का एवरेज जावडेकर जी आप देखिये उस तिन साल का एवरेज कच्चा कुरूर था 108.46 यूएस डॉलर पर बैरल और हम कितने में देते थे कभी 100 रुपिया नहीं पहुंच दे दिया और आपकी सरकार का लास्ट तिन साल का एवरेज देखो कच्चा कुरूर हुआ 60.6 यूएस डॉलर पर बैरल माने आधा हो गया पर आपने 100 के पार कर दिया मैं आपसे यही कहता हूँ कि प्रदान मंत्री जी गुजरात के मुख्य मंत्री थे और जब मनमौन सी जी ने कहा कि आप स्टेट वाले थोड़ा वैट कम कीजिए तो मुदी जी ने क्या कहा था भायो बैना ये दिल्ली वाले पाप करते हैं और राज्यों को कहते हैं कि तु होएंगे कम करना है तो तुम तुम्हारा एक्साइज करो करो तुम्हारे पाप से पेट्रोल डिजल बढ़ता है हम वैट कम नहीं करेंगे ये मोदी जी ने खुद कहा था वीडियो है मेरे पास मेरे खिलाफ प्रिविलेज करना मैं वीडियो दिखा दुका के एक पैसा कम न जिनते हुए मोधी जी ने कहा था कि प्रधान मंतरी जी की उम्र के साथ ये रुपिया कॉम्पिटेशन कर रहा है अरे वो तो प्रधान मंतरी जी अच्छे थे को उनहोंने अपनी उम्र से आगे कभी नहीं जाने दिया मोदी जी की दो बर्थ डेट है और दोनों बर्थ डेट की उम्र से आगे आज रूपिय की किम्मत चली गई है यह हकीकत है वो कहते थे रूपिया गिरता है तो समझ लो प्रदान मंत्री गिर रहे है उसकी इज़त गिर रही है वो कहते थे रूपिया गिरता है तो समझ लो देली की सरकार की इज़त गिर रही है मैं आज कहता हूँ कि आपने तो रेकॉर्ड ब्रेक कर दिया आओ तो सही कि कौन गिर रहा है आज के देश में वो दिखाई तो सही इनी लबजों के साथ आप इजाज़त दे तो दो लाइने जो सिर्फ मैंने दी है ये इसके उपर महंगाई के उपर आप अगर दो मिनिट दे दे तो मैं दो लाइने आपका टाइम ओबर हो सुका है एक कविता की दो पंक्तिया हाई हाई बाज़पाई महंगाई महरानी थोड़ी सी देशवासी पे करो महरबानी सारा देश तुम से परेशान कुछ तो पुपा करो सरकार आई है जब से भाज़पाई कठिन हो गई है देश की जिंदगानी स्वाद गया जीवन से बेस्वाद हो गई है देशवासी की जवानी